दमो सिंग्रामपुर में हवा के दबाव से कमप्रेशर की तंकी फट गई जिससे एक्वेक्टी की मौके पर ही मौत हो गई वहीं दूसरा गंभी रुप से खायल हो गया जिसे प्रारब्ध कुपचार के बाद जबलपुर रेफर किया गया है प्राप्त हुई जानकारी के अनुसार या हादसा दमो जबलपुर स्टेट हाइवे की मुख्य सड़क मार्ग पर इस्थित श्याम सुंदर विश्वकर्मा की वर्कशॉप में घटित हुआ है जहां हवा के अधिक दबाव से धमाकी के कारण कमप्रेशर की तंकी फट गई टंकी फटने से दुकान में सामान खरीदने गए नवीन की दरदनाक मौत हो गई वहीं वर्कशॉप संचालक के बेटे चन्नु की हालत गंभीर बनी हुई है बता दे कि या हादसा इतना खतरनाक था कि कमप्रेशर मशीन के फटने से वर्कशॉप के परखच्चे सहित दिव पर पहुचे जहां मृतक के शव का पंचनामा कारवाई कर उसे पीम के लिए भेजा गया है दमोह से मनुहर शर्मा की रिपोर्ट टीम पलपल इंडिया